हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नए वीडियो में। इस में बात करने वाले एक बहुत ही अच्छी अपडेट और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है बिहार के patna metro rail भर्ती 2021 को लेकर। Data entry operator, DO, stenographer, steno, draftsman और उसकी वजह से आईटी सेक्टर जैसे पदों पे जो है वैकेंसी यहाँ पे निकलने वाली है। ये जो वैकेंसी अपकमिंग है, इसका जो है कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा है कि कितना पोस्ट रहने वाला है, कितना सैलरी मिलेगा और कब से जो है आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। संभवतः हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं 10वीं और 12वीं पास जैसे वैकेंसी है। जैसे कि आप सबको पता है कि पटना में जो है मेट्रो रेल का निर्माण हो रहा है और बहुत ही जल्द पटना में जो है मेट्रो रेल चलना शुरू हो जाएगा। तो इसी में जो है मेन पावर को लेकर जो है data entry operator, steno, draftsman जैसे पदों पर जो बहाली निकलने वाली है। तो इसी के बारे में हम बताएंगे कि इसका जो है क्या प्रोसेस है और कब से जो फॉर्म को फिल किया जा सकता है, एक संभवतः तिथि, और उसके बाद से इसकी सैलरी क्या मिलने वाली है, कौन कौन एलिजिबल रह गया। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को एक लाइक करिए ताकि हमें और मोटिवेशन मिले इसी प्रकार के वीडियो लाने के लिए। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये इसका जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन न्यूज़पेपर के माध्यम से जो है पब्लिश किया गया है, जिसमें बताया गया है कि पटना मेट्रो में 22 पदों पर बहाल किए जाएंगे कर्मी। तो ये नोटिफिकेशन फ्रेंड्स आज का है। मैं आपको न्यूज़पेपर दिखाना चाहूँगा ताकि आपको बिलीव हो। काफ़ी लोग जो है फेक बोलते हैं। मैं सबसे पहले आपको न्यूज़पेपर बता देता हूँ कौन से न्यूज़पेपर में कितने नंबर पेज पे ये जो जानकारी छापी गई थी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है प्रभात खबर का ऑफिशियली वेबसाइट है, प्रभात खबर ई पेपर, और यहाँ पे 7 अगस्त को ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है इस प्रभात खबर में। और पेज नंबर 6 यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी लोग पूछते हैं कि आप जो है कहाँ से डाउनलोड किए हैं नोटिफिकेशन या जो भी न्यूज़पेपर की कटिंग है, तो बताना हमें लाजिम लगता है, इसलिए मैंने सोचा कि बता देता हूँ। देखिए यहीं पे जो है आपको देख सकते हैं पेज नंबर 6 में पटना एडिशन में आपको मिल जाएगा पटना का कि पटना मेट्रो में 22 पदों पर बहाल किए जाएंगे कर्मी। तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे अगर आपको डाउनलोड करना है तो मेरे Telegram पे जाके आप भी वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं इस पेपर कटिंग को। चलिए अब जान लेते हैं कि इस नोटिफिकेशन में जो है क्या जानकारी बताई गई है। तो फ्रेंड्स इस न्यूज़पेपर के माध्यम से क्या बताया गया इसकी जानकारी देखिए, हमें बताया गया है कि पटना मेट्रो की संचालन प्रक्रिया को जमीन पर उतारने के लिए अभी से काम शुरू कर दिया गया है और बोला गया है कि अब Patna Metro Rail Corporation यानी PMRCL एजेंसी के माध्यम से मैन पावर बहाली प्रक्रिया करेगी। PMRCL की ओर से ऐसी एजेंसी को हायर करने के लिए निविदा जारी की गई है। PMRCL मतलब फ्रेंड्स होगा Patna Metro Rail Corporation, जो पटना मेट्रो के लिए मेन पावर की आपूर्ति करेगी। कुल 22 पदों पर एजेंसी के माध्यम से लोग रखे जाएंगे। यानी फ्रेंड्स सरकार जो है निविदा, निविदा का मतलब होगा फ्रेंड्स टेंडर, यानी जो है PMRCL की ओर से जो है टेंडर जारी कर दिया गया है कि मुझे एक ऐसी एजेंसी चाहिए जो 22 पदों पे जो है बहाली प्रक्रिया शुरू करे और जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग को आगे बढ़ाए। यानी जो है सरकार जो है निविदा टेंडर जो है जारी कर दिया गया। देखिए कोई भी वैकेंसी जब आती है कैसे होता है, मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस बताना चाहूँगा शॉर्ट में। सबसे पहले सरकार तो ये देखती है कि कितना जो है रिक्रूटमेंट है, मतलब कितना हमें मेन पावर की आवश्यकता है, आदमियों की आवश्यकता है, किस किस पोस्ट के लिए। उसके बाद से जो है टेंडर निकालती है। टेंडर निकालने के बाद से फ्रेंड्स बहुत सारी कंपनियां हैं जो टेंडर को टेंडर के लिए आवेदन करती है कि मुझे टेंडर मिल जाए। टेंडर मिलते ही फ्रेंड्स वो लोग जो है वो कंपनी जिसको भी टेंडर मिलेगा, अब इसमें कई सारी कंपनी आवेदन करेगी टेंडर पास कराने के लिए, तो जैसे उनका टेंडर पास होगा उसके बाद से उस कंपनी को दे दिया जाएगा कि आप जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस कराएं, आप जो है बहाली कराएं, नोटिफिकेशन जारी करें, उसके बाद से ऑनलाइन कराएं, एग्ज़ाम लें और सिलेक्शन प्रोसेस करें। मतलब उस कंपनी को जो है सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है टेंडर पास अगर उसको मिल जाता है तो। तो ये इसका जो है प्रोसेस होता है, कोई भी बहाली आती है तो यही माध्यम होता है, समझ गए ना आप। तो इस तरह से देख सकते हैं ये वैकेंसी यहाँ पे की जाएगी। अब बोला गया है कि जो पटना मेट्रो के लिए मेन पावर की आपूर्ति करेगी, कुल 22 पदों पर एजेंसी के माध्यम से लोग रखे जाएंगे। इसमें Draftsman से लेकर आईटी एग्जीक्यूटिव स्तर के कर्मचारी होंगे। PMRCL ने इसके लिए वेतन भी निर्धारित कर दिया है। वेतन के साथ वार्षिक व्यय राशि का ब्यौरा दिया गया है। साथ निविदा शर्त के अनुसार ऐसी एजेंसी को रखे जाने की शर्त है। यानी सरकार जो है एजेंसी खोज रही है जिसके लिए उन्होंने टेंडर भी जारी कर दिया गया है कि हमें एजेंसी की आवश्यकता है ताकि वो लोग जो है बहाल करें। अब देखिए बोला गया है Draftsman, इसमें एक पद है, सैलरी बीस हज़ार मिलेगी। आईटी एग्जीक्यूटिव के दो पद है जिसमें तीस हज़ार सैलरी है। Stenographer के लिए जो है पच्चीस हज़ार सैलरी है जिसमें पाँच पदों बहाली निकाली जाएगी। Data Entry Operator के चार पद हैं जिसमें अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा और सपोर्टिंग स्टाफ के दस पद हैं जिसमें आपको दस हज़ार सैलरी मिलेगी। अब देखिए सबका क्वालिफिकेशन बता देते हैं आपको। अगर वो Draftsman से आवेदन करेगा तो इसमें शायद आईटीआई मांगा जा सकता है दसवीं के पास के साथ। वही अगर जो है आईटी एग्जीक्यूटिव के लिए बात करें तो इसमें जो है आपको आईटी सेक्टर से अगर उन्होंने डिप्लोमा कर रखा हो या जो है जैसे बीसीए हो गया, एमसीए हो गया या जो है इंजीनियरिंग विभाग के जो बी बीटेक किए हुए हैं उनको आईटी एग्जीक्यूटिव में रखा जा सकता है। Stenographer में क्या होता है फ्रेंड्स, बारहवीं पास बोला जाता है और साथ ही साथ आपको Steno आनी चाहिए या तो हिंदी में या तो इंग्लिश में। तो बारहवीं के साथ साथ Steno आनी चाहिए तो वो लोग यहाँ पे Stenographer के लिए आवेदन कर सकते हैं। Data Entry Operator आप सबको पता है बारहवीं पास पे Data Entry Operator की बहाली हो जाती है जिसमें आपको टाइपिंग बोला जाता है या तो हिंदी में या तो इंग्लिश में। सपोर्टिंग स्टाफ जो है दसवीं पास के लिए यहाँ पे आपको रखा जाएगा जिसको एमटीएस भी बोला जा सकता है, multitasking staff, supporting staff, same एक ही पद होता है, ग्रुप सी के पदों को जिनको बोलते हैं। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं जानकारी निकल के आ रही थी। देखिए जैसे ही इसका नोटिफिकेशन फुल आएगा तो मैं जो है आपको इस चैनल के माध्यम से, वेबसाइट के माध्यम से जो है अवगत करा दूंगा कि कब से कब तक फॉर्म को फिल किया जाएगा। मुझे जहां तक उम्मीद है फ्रेंड्स ये जो है तीन मंथ के अंदर जो है इसकी बहाली प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी, इसका फॉर्म फिलअप से लेकर, क्योंकि आप सबको पता है कि पटना मेट्रो रेल का काम जो है बहुत ही जोर शोर से चल रहा है। तो आप तीन से चार मंथ मान के चलिए, या हो सकता है छः महीने, ये भी हो सकता है, ठीक है ना, मतलब एक एस्टिमेटेड डेट। लेकिन जैसे ही आएगा इसका नोटिफिकेशन, अप्लाई लिंक, मैं जो है आप लोग को तुरंत ही वीडियो बना के जारी कर दूंगा और आप लोग जो देख लीजिएगा कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, क्या प्रोसेस होगा। मुझे जहाँ तक पता है प्रोसेस की बात करें तो इसमें ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे और उसके बाद से आपका जो है रिटर्न एग्जाम होगा और उस बेस पे कहीं सिलेक्शन इसमें किया जाएगा। या हो सकता है अगर दूसरे माध्यम से, जैसे बेल्ट्रॉन अगर अधिग्रहण करता है तो उसके पास ऑलरेडी काफ़ी सारे लोग पड़े हुए एग्जाम निकाल के, तो वो जो है डायरेक्टली यहाँ पे करा सकता है। तो कई एजेंसी के ऊपर डिपेंड करता है, नई एजेंसी अगर हायर करती है तो वो कहीं रिटर्न एग्जाम ले सकता है, या अगर बेल्ट्रॉन के माध्यम से जाता है वैकेंसी तो बेल्ट्रॉन क्या करेगा, अपने पास कैंडिडेट्स को ऑलरेडी रखा हुआ है एग्जाम लेकर, तो उनको जो है डिप्लॉय यहाँ पे कर सकता है। ये यहाँ पे समझ में मेरे हिसाब से यही लग रहा है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको इन्फॉर्मेशन मिला होगा। फ्यूचर में इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगा मैं आपको तुरंत ही अपडेट करा दूंगा। आप जो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए जाए तो और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।